NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं newschakra. मैं abhisar sharma. एक बार फिर मैं आप सबका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि आप लोग NewsClick की सदस्यता ग्रहण करके हमारे हाथ मजबूत कर रहे हैं, ताकि हम इसी तरह से आपके मुद्दे बेखौफ उठाते रहें। और आज newschakra में वो मुद्दा हम उठा रहे हैं जिस पर मेन स्ट्रीम मीडिया लगभग खामोश है। मुद्दा क्या मैं आपको बताता हूं। मुद्दा यह है दोस्तों कि भाजपा के उत्तर प्रदेश में, भाजपा के राज्य में ना मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान राम की आस्था ही बची हुई है और ना ही आम इंसान की जान की कोई कीमत है। और मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि राम जन्मभूमि ट्रस्ट से जुड़ा एक बहुत बड़ा घोटाला सामने उभर कर आया है जो करोड़ों में है। और दूसरा मुद्दा, एबीपी न्यूज के पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव की मौत बहुत ही रहस्यमय कारणों में हुई है। उनका अपना चैनल उसे एक्सीडेंट बता रहा है, जबकि कुछ दिनों पहले सुलभ श्रीवास्तव ने शराब और भूमाफिया के हाथ से अपनी जान को खतरा बताया था। सबसे पहले हम बात करना चाहेंगे राम के नाम पर जिस तरह से लूट मची हुई है, उसके लिए दोस्तों आपको कुछ खबरों पर गौर करना पड़ेगा, क्योंकि इसका ताल्लुक सिर्फ धर्म से नहीं है, हमारी आस्था से भी है। राम मंदिर के नाम पर कितना चंदा इकट्ठा किया आप सब जानते हैं। आपकी स्क्रीन पर खबरें देखिए। बच्चों ने गुल्लक तोड़कर दिया राम मंदिर के लिए चंदा, ये न्यूज 24 की खबर है। अगली खबर देखिए, जिन्होंने राम मंदिर निर्माण के लिए फोड़ी गुल्लक, रिपब्लिक भारत की खबर है। फिर देखिए साहब, दैनिक जागरण की खबर आपके स्क्रीन पर, राजस्थान राम मंदिर के लिए 30 बच्चों ने गुल्लक के पैसे दिए दान। और आप सब जानते हैं दोस्तों, कुछ दिनों पहले बाकायदा राम मंदिर के लिए पैसा इकट्ठा करने के लिए घर घर लोग पहुंच रहे थे। और अब खबर क्या आ रही है आपकी स्क्रीन पर, राम मंदिर की जमीन खरीद में मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप। आम आदमी पार्टी सांसद और समाजवादी पार्टी ने 2 करोड़ की जमीन 118 करोड़ में खरीदी गई। अगली खबर देखिए आपके स्क्रीन पर, आरोप क्या है? 5 मिनट पहले जो भूमि 2 करोड़ में बिकी, ट्रस्ट ने वो 18.5 करोड़ में खरीदी। तीसरी खबर, राम मंदिर की जमीन खरीद में घोटाला। अब आपको दोस्तों ये पूरा मामला समझना है ना, तो अब मैं आपको पूरी क्रोनोलॉजी बताने वाला हूं दस्तावेजों के साथ। उसके लिए आपको 4 नामों पर गौर करना पड़ेगा: kusum pathak, harish pathak, रवि मोहन तिवारी और sultan ansari. आपके सामने दोस्तों ये दस्तावेज है। चलिए इस पूरे दस्तावेज को मैं फुल स्क्रीन पर डालता हूं। आपको यहां पर kusum pathak की तस्वीर भी दिख रही है, harish pathak की तस्वीर भी दिख रही है और रवि मोहन तिवारी और sultan ansari की भी तस्वीर दिख रही है।
kusum pathak और harish pathak ने अपनी 5.7 करोड़ की जमीन को 2 करोड़ में बेच दिया। किसे? इन दो चेहरों को, sultan ansari और रवि मोहन तिवारी। यह वक्त था शाम का सात बजकर दस मिनट और मैं आपको बतलाना चाहूंगा ये दो चेहरे, anil mishra जो कि राम मंदिर ट्रस्ट के सदस्य हैं और ऋषिकेश उपाध्याय जो कि ayodhya के मेयर हैं, दोनों इस करारनामे के गवाह थे। अब कुछ देर बाद यानी कि 5 मिनट बाद एक और डील होती है। राम मंदिर ट्रस्ट इसे साढ़े अठारह करोड़ रुपए में खरीद लेता है, यानी कि सिर्फ 5 मिनट में जमीन की कीमत 2 करोड़ से पहुंच गई साढ़े अठारह करोड़ तक। और एक बार फिर ये दो चेहरे, anil mishra जो कि राम मंदिर ट्रस्ट के सदस्य हैं और ऋषिकेश उपाध्याय जो कि मेयर हैं ayodhya के, दोनों इस बात के गवाह थे। और इस बार जैसे कि आप दस्तावेजों में देख सकते हैं कौन से तीन चेहरे हैं, वही sultan ansari, वही रवि मोहन तिवारी और इस बार champat rai. champat rai कौन? ये हैं विश्व हिंदू परिषद के नेता और राम जन्मभूमि ट्रस्ट के महासचिव भी हैं। आज वो हर शख्स जिसकी राम में आस्था है यही सवाल कर रहा है कि चंद 5 मिनट में जमीन की कीमत 2 करोड़ से साढ़े अठारह करोड़ आखिर कैसे हो गई? क्या आप जानते हैं जब champat rai से सवाल पूछा गया तो वो बहुत ही वाहियात तर्क देने लगे। क्या कहा champat rai ने, खुद सुनिए।
मैं ट्रस्ट की मीटिंग की चर्चा कर रहा हूं, इससे अलावा यहाँ कोई अर्थ है ही नहीं विषय मेरे सामने। मंदिर के निर्माण में
एक आरोप लग रहे हैं लखनऊ से लेकर यहाँ तक।
हमको आरोप लगते ही रहते हैं। मैं सौ साल से आरोप ही देख रहे हैं हम लोग। हम पर महात्मा गांधी की हत्या के आरोप लगे, आरोप से हम चिंता नहीं करते। आप भी चिंता मत करिए, आप खूब लगाइए।
विद एविडेंस
You are yes, I accept, I ready, you also you do it. आप अपना काम करिए, हम अपना काम करेंगे।
ट्रस्ट के कुछ में कहना है इस बारे में?
नहीं कहना, अभी स्टडी करेंगे।
सबसे दुख की बात यह दोस्तों कि champat rai ने सवालों के जवाब सलीके से नहीं दिए। उस वक्त जब पत्रकारों ने उन्हें घेर लिया, उल्टा वो ये भी कहने लगे कि हम पर तो आरोप लगे थे महात्मा गांधी की हत्या के। बिल्कुल आरोप नहीं, बड़े बड़े नेता आरएसएस के कटघरे में थे। नाथूराम गोडसे लेकर जो तमाम नेता थे या तमाम लोग थे, उनके ताल्लुकात थे उन संस्थाओं के साथ। इस बात से आप मुंह नहीं मोड़ सकते। और anil mishra, जिसका जिक्र मैंने अभी भी किया, जब पत्रकारों ने उनसे सवाल किया तब वो कैसे भागते हुए, कैसे भाग रहे हैं, आप खुद देखिए दोस्तों।
अनिल जी, ये साढ़े अठारह करोड़ की जमीन का मामला
आराम से। अरे यार
अरे साढ़े अठारह करोड़ की
चलो चलो बताया बस हो गया।
साढ़े अठारह करोड़ की जमीन का क्या मामला सर?
क्या मामला है?
मैं आपको बताना चाहूंगा कि इस मुद्दे को सबसे पहले समाजवादी पार्टी और आम आदमी पार्टी सामने लेकर आई। क्या कह रहे हैं Pawan pandey, जो कि समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, खुद सुनिए।
ये बड़ा भ्रष्टाचार किया गया राम के नाम पर, आस्था के नाम पर, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के नाम पर, राम की धरती पर लोगों के साथ खिलवाड़ किया गया। हम इसकी सीबीआई जांच की मांग करते हैं, न्यायिक जांच की मांग करते हैं और दोषियों के खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की मांग करते हैं। और एक बात बता दूं, जहां पर यह जमीन साढ़े अट्ठारह करोड़ की खरीदी गई है, आप जाकर पता कर लीजिए, इसी के अगल बगल की जो जमीनें हैं वो आज भी करोड़ पचास लाख और दो करोड़ में मिल रही हैं। ऐसा नहीं कि कोई वहां मोल भाव बढ़ गया, आज जमीन वहां कोई अठारह करोड़ की मिल रही है। ये आपको जांच करने का मुद्दा दे रहा हूं, जाइए जांच कर लीजिए, वहां के रहने वाले लोगों से पूछ लीजिए। और यही भ्रष्टाचार लगातार ट्रस्ट कर रहा है। मैं कहना चाहता हूं, ट्रस्ट ने जितनी भी जमीनें खरीदी हैं सबकी सीबीआई जांच होनी चाहिए कि इसमें कौन-कौन से लोग मिले हैं, कौन-कौन से लोग मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के नाम पर, जमीन के नाम पर, मंदिर के नाम पे अपनी जेबें भरने का काम कर रहे हैं, उन सब पर कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए। लाखों रुपया खा गए राम के नाम पर, करोड़ों रुपया खा गए, और बताएंगे देशभक्ति, बताएंगे राम भक्ति।
आम आदमी पार्टी के नेता संजय सिंह ने तो सीधे champat rai को घेरा है, कहा है कि champat rai का नाम बदलकर नटवरलाल क्यों न रख दिया जाए। क्या कहा उन्होंने, सुनिए।
चंपत राम जी ने चंपत कर दिया, उनका नाम champat rai नहीं नटवर लाल होना चाहिए। करोड़ों रुपए राम जन्मभूमि ट्रस्ट के नाम पर घोटाला और भ्रष्टाचार करने का काम किया। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम, जिनके प्रति करोड़ों लोगों की आस्था है, जिनके प्रति इस देश के करोड़ों हिंदुओं की आस्था है, जिनके नाम पर एक गरीब किसान से लेके कर्मचारी हो या फैक्ट्री में काम करने वाला मजदूर हो, सब ने प्रभु श्री राम का मंदिर बनाने के लिए चंदा दिया। लेकिन उन्हें पता नहीं था कि जो ट्रस्ट जिसके नाम पर वो चंदा दे रहे हैं, जिस ट्रस्ट में वो चंदा दिया जा रहा है, उसमें भी घोटाला और भ्रष्टाचार कर लिया जाएगा।
दोस्तों, पत्रकारों के सामने तो उन्होंने जवाब नहीं दिया champat rai ने, मगर बाद में उन्होंने यह स्पष्टीकरण जो है वो जारी किया। यह स्पष्टीकरण क्या कह रहा है आपके पूरे स्क्रीन पर। यहां पर वो बता रहे हैं कि जैसे ही राम जन्मभूमि का फैसला आया, जमीन की कीमत जो है वो तेजी से बढ़ गई। आज मैं champat rai से कुछ सवाल पूछना चाहता हूं।
पाँच मिनट में जमीन की कीमत बढ़ गई, बताइए। और वो बात भी भूल जाइए, कुछ और नहीं, आपको उस जमीन के टुकड़े के आसपास जो जमीन के टुकड़े हैं वहाँ की यात्रा करनी चाहिए और वहाँ पूछना चाहिए कि उन जमीनों की कीमत कितनी बड़ी है, क्योंकि यही आरोप समाजवादी पार्टी भी लगा रही है ना कि आसपास की जमीन की क्या कीमत है, आप पता लगाइए। इन सवालों के जवाब आखिर क्यों नहीं दिए जाते? बार-बार राम का नाम इस्तेमाल करके इस देश की जनता को क्यों मूर्ख बनाया जाता है? आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ दोस्तों, आपके घर-घर में लोग आए थे जो कि राम मंदिर पर हमसे पैसे लेकर गए। हम नहीं जानते कि वो पैसे कहाँ गए हैं, क्योंकि ये एक अंधा कुआँ है। जैसे पीएम केयर्स फंड जो है ना, जो कि कोरोना के वक्त बनाया गया था, उसको लेकर सूचना के अधिकार के अंतर्गत आप आरटीआई फाइल करते हैं, उसके कोई मायने नहीं है। आपके घर में ये जो लोग तमाम आ रहे थे, पैसा लेके जा रहे थे, ये पैसा कहाँ जा रहा है, किसकी जेब में जा रहा है? ऐसा तो नहीं है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी की जेब में जा रहा है। इस सवाल के कोई जवाब नहीं है। और जब ndtv में champat rai से आज से कुछ महीनों पहले यही सवाल किया था कि इस डोनेशन की क्या जरूरत है, तो उन्हें बताया गया था कि यह खराब सवाल है। खुद सुनिए, आज से कुछ महीनों पहले champat rai ने क्या कहा था।
जो 1990s में कलेक्ट हुआ है वो भी इसी आ, काम के लिए यूज़ होगा, वो भी आ, उन्हीं अकाउंट्स में ऐड हो रहा है।
बड़ा खराब सवाल है। जिस किसी ने तुमको ये सवाल पूछने की प्रेरणा दी है, तुम्हारा सवाल नहीं है, तुमको किसी ने कहा है कि सवाल पूछना। उस व्यक्ति को कहना कि चंपत जी कहते कि बहुत ही कम बुद्धि का आदमी हो तुम, तुम्हारा सवाल नहीं है बेटा ये।
सर लेकिन सवाल तो यही है कि कोरोना तो
हाँ, जिस किसी ने तुमको ये सवाल पूछने की प्रेरणा दी है उसको कहो चंपत जी कह रहे हैं कि तुमको अकल ही नहीं है।
सर लेकिन सवाल का जवाब
बेटे, तुम्हारा सवाल नहीं है ये।
सर, सर ndtv से सवाल है।
ndtv के जिस संपादक ने तुमको ये सवाल लिख कर दिया है वो आदमी समझदार बुद्धि का नहीं है। It is not your question बेटे।
So sir, you are not going to answer this question.
नहीं नहीं, answer is very good, but मैं उस आदमी को पहले आंसर कर रहा हूँ जिसने, क्योंकि it is not your question.
Okay sir, but, uh, whoever's question it is, are you going to answer?
hmm, तो मेरा उत्तर यह है ndtv के उस व्यक्ति को कि he is a very bogus man.
वो समाज के अंदर नकारात्मक बुद्धि का आदमी है जिसने सवाल किया है।
तो सर।
मैं I again say it is not your question.
अब इस मुद्दे पर भारतीय जनता पार्टी आईटी सेल के गुर्गे जो हैं, जो कि दो दो रुपए प्रति ट्वीट पर बिकते हैं, लोगों को गालियां देते हैं, उनका यह मुखिया अमित Malviya भी आ गया है। अमित Malviya ये कह रहा है कि भाई जो लोग राम के आस्था पर सवाल उठाते हैं उन्हें कोई अधिकार नहीं है इस मुद्दे पर बोलने का। अरे अमित, पहले सवाल का जवाब तो दो, बताओ तो सही कि पांच मिनट में जमीन की कीमत दो करोड़ से साढ़े अठारह करोड़ कैसे हो गई? पहले सवाल का जवाब तो दो। बेमानी तर्क क्यों दे रहे हो तुम? बेमानी तर्क आखिर क्यों राम जन्मभूमि ट्रस्ट दे रही है? क्या इन सवालों का जवाब हमें नहीं मिलना चाहिए? क्योंकि आप तो राम के नाम पर वोट भी हासिल करो, ठीक है। एक जमाने में आपके दो सांसद थे, उसके बाद अस्सी सांसद हुए और आज की तारीख में आपके तीन सौ सांसद हैं। आपका जब मन आता है आप राम का इस्तेमाल करते हो राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए, लोगों के पैसे भी लेते हो, और जब लोग उस पैसे का हिसाब मांगते हैं तो आप उन्हें विधर्मी बता देते हो, अधर्मी बता देते हो, राम विरोधी बता देते हो, धर्म विरोधी बता देते हो। यहां पर कोई राम से सवाल नहीं कर रहा है, बल्कि राम की जो बेइज्जती की जा रही है, राम की जो तौहीन हो रही है, उस पर सवाल किया जा रहा है। और आज की तारीख में जब यह सवाल उठाया जा रहा है तो क्या यह गलत सवाल है? बताइए, क्या यह गलत सवाल है? तो एक तरफ तो भगवान राम और उनकी आस्था के साथ खिलवाड़ हो रहा है उत्तर प्रदेश में, और दूसरी तरफ pratapgarh में एबीपी न्यूज के पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव की रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो गई। सबसे चिंताजनक बात यह कि कुछ ही दिनों पहले उन्होंने बाकायदा एक लेटर लिखा था जिसमें अपनी जान को खतरा बताया था। उस लेटर में उन्होंने क्या कहा और उनकी अपनी संस्था क्या कह रही है, मैं आपको बताना चाहता हूं। आपके स्क्रीन्स पर उनके द्वारा एडीजी को लिखा गया खत, और जैसे कि आप देख सकते हैं कि आज से दो दिन पहले उन्होंने खत लिखा था जिसकी तारीख आप देख सकते हैं बारह छह दो हज़ार इक्कीस, और आज जब मैं आपसे बात कर रहा हूं तारीख है चौदह छह दो हज़ार इक्कीस। इसमें उन्होंने क्या लिखा? कुछ लोगों द्वारा यह भी बताया गया है कि कुछ शराब माफिया मेरी उस खबर को लेकर मुझसे नाराज भी हैं। श्रीमान जी, विगत दो दिनों से जब भी मैं घर से बाहर किसी कार्य से निकलता हूं तो मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। सूत्रों और चर्चाओं के आधार पर मुझे ऐसा लगता है कि कुछ शराब माफिया जो मेरी खबर से नाखुश हैं, मुझे अथवा मेरे परिवार को कोई नुकसान पहुंचा सकते हैं। ये कोई और नहीं बल्कि सुलभ श्रीवास्तव लिख रहे थे।
सुरक्षा की जाए।
जी जी, उन्होंने लिखा था और मुझे भी उन्होंने दिखाया था अपने मोबाइल में कि मैं ऐसा मैसेज कर रहा हूँ, क्योंकि उनको सुरक्षा के लिए गनर चाहिए था।
सुरक्षा के लिए गनर चाहिए था।
चाहिए था क्योंकि उनके कुछ लोग पीछे पड़े थे। जब से उन्होंने ये खबर चलाई थी शराब वाली, शराब माफिया की, उसके बाद से कुछ लोग उनके पीछे पड़े हुए थे बहुत दिनों से।
अच्छा। जी। हम्म।
तो वो हम लोग को शेयर भी किए थे, हम लोग ने मना भी किया था कि रहने दीजिए मत बनाइए, लेकिन वो माने नहीं और उनको यूज़ किया गया है।
और कुछ उसके पहले आपसे बताए हैं ऐसी बात?
नहीं, बस जब खबर चली थी सबसे पहले तभी उन्होंने हमसे बताया था हम लोगों से कि ऐसे ऐसे हम खबर चलाए हैं और कुछ लोग हमारे पीछे मतलब पड़े हैं, तो इसीलिए अब हम ये क्या कहते हैं एप्लीकेशन दे के अपनी सुविधा के लिए गनर चाहते हैं।
हम्म।
अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों, सुलभ ने दरअसल खबर क्या लिखी थी जो आपके स्क्रीन पर है, जिसके आधार पर बताया जा रहा है उनकी कथित हत्या हो गई। यह एक बड़ा सवाल है कि कुंडा सर्कल में एक जो बड़ा राजनीतिक दबाव है उसके अधीन होकर या उससे प्रभावित होकर पुलिस ने एक राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ी को शराब माफिया घोषित कर दिया। आखिर शराब फैक्ट्री के दूसरे कथित मुख्य पार्टनर को क्यों बचा रही है pratapgarh की कुंडा पुलिस? इस आर्टिकल में जिसकी वजह से उनकी मौत हुई, मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, उन्होंने सरकार पर सवाल उठाया है, राजनीतिक दबाव का जिक्र किया है और pratapgarh police पर सवाल उठाया है और तीसरा शराब माफिया पर सवाल उठाया है। दुख की बात यह है कि चैनल के पास ये तमाम प्रमाण हैं, मगर अब मैं आपको बताना चाहता हूँ खुद एबीपी न्यूज अपने पत्रकार के मौत के बारे में क्या कह रहा है। आपकी स्क्रीन पर सड़क हादसे में हुआ सुलभ श्रीवास्तव का निधन। आगे देखिए दोस्तों और क्या कह रहा है चैनल। कटरा इलाके में बाइक फिसलने से सिर में आई गंभीर चोटें। खुद इनके एक राजनीतिक संपादक के पंकज झा, वो क्या बोल रहे हैं? हमारे सहयोगी सुलभ नहीं रहे, कल रात रिपोर्टिंग के लिए गए थे, फिर नहीं लौटे। उन्हें लगता था कोई उनका पीछे पड़, उन्हें लगता था कोई उनके पीछे पड़ा है। निशब्द हूँ। आज भी याद है आठ साल पहले वाली मुलाकात जब आप एबीपी न्यूज परिवार से जुड़े थे। आज मैं पंकज झा से सवाल पूछना चाहता हूँ और एबीपी न्यूज से सवाल पूछना चाहता हूँ कि आखिर आप लोग डरे क्यों हुए हैं? आज ही के दिन sushant singh rajput की रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हुई थी। एक साल हो गया है, सीबीआई उस थ्योरी को साबित नहीं कर पाई कि उनकी हत्या हुई थी। हुई थी कि नहीं हुई थी? एबीपी news, Republic TV, Zee news, तमाम जो सरीखे चैनल हैं, उन्होंने इसे हत्या करार दिया था, एक आत्महत्या को हत्या करार दे दिया था। आज जब उनके पत्रकार की मौत को लेकर साफ तौर पर सुराग दिखाई दे रहे हैं, इनके पास कोई जवाब नहीं है। और मैंने खुद एबीपी न्यूज से ट्विटर पर कुछ सवाल किए हैं जो आपके स्क्रीन पर हैं दोस्तों। खुद एबीपी गंगा इसे हत्या नहीं हादसा क्यों बता रहा है? अपने रिपोर्टर के साथ संस्था को खड़ा होना चाहिए, कम से कम उनके साथ जिनकी जान इस तरह से गई हो।
और दोस्तों, दुख की बात यह है कि एबीपी न्यूज जहाँ इसे एक हादसा बता रहा है, एक्सीडेंट बता रहा है, उत्तर प्रदेश के बाकी चैनल्स जिनकी रीढ़ अभी बाकी है वो लोग इस खबर को उठा रहे हैं। क्या कहते हैं भारत समाचार के संपादक brajesh mishra आपके स्क्रीन पर। pratapgarh में टीवी पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव की अत्यंत बेरहमी के साथ हत्या कर दी गई है। वारदात शराब माफिया ने कराई है। शराब माफिया का आतंक इस कदर है कि पुलिस अधिकारी तक छुट्टी पर चले गए हैं। pratapgarh में माफिया के खिलाफ सरकार ने कार्रवाई नहीं की, इसका अंजाम पत्रकार ने भुगता, मौत मिली। और अब मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि खुद pratapgarh की पुलिस क्या कह रही है। सुनिए pratapgarh की पुलिस का यह बयान।
प्रथम दृष्टया यह पाया गया कि वह मोटरसाइकिल से अकेले आ रहे थे और सड़क के किनारे मौजूद खंभा और हैंडपंप जिससे टकराकर मृत्यु होना पाया गया है। घटना के संबंध में अन्य विभिन्न पहलुओं के के बारे में गहराई से जाँच की जा रही है और अन्य विधिक कार्रवाई प्रचलित है।
दोस्तों, आप और हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश सरकार करोड़ों रुपए का विज्ञापन न्यूज चैनल्स को देता है, अखबारों को देता है। यही वजह है कि कुछ दिनों पहले एक अखबार ने यह तक कह दिया था कि 2021 में कोरोना के बाद जो हम घाटों पर बड़े पैमाने पर शवों को दफनाने का काम देख रहे हैं, या शव जिस तरह से गंगा में बहाए जा रहे हैं, ऐसा 2017 में भी हमने देखा था। इस अखबार को 100 करोड़ का विज्ञापन मिला था और बाद में जाँच में पाया गया कि यह अखबार जो दावा कर रहा है वो सरासर झूठ है। आज मैं एबीपी न्यूज से पूछना चाहता हूँ कि एबीपी न्यूज आखिर क्यों अपने पत्रकार की मौत को एक एक्सीडेंट बता रहा है? साफ तौर पर हमारे सामने एक श्रृंखला दिखाई दे रही है। आपका पत्रकार एक आर्टिकल लिखता है जिसमें वो कहता है कि शराब माफियाओं पर राजनेताओं ने और pratapgarh police ने आँखें मूंद रखी हैं। उसके कुछ दिनों बाद वो बाकायदा एडीजी को खत लिखता है, कहता है कि मेरे पीछे कुछ लोग पड़े हुए हैं, और उसके ठीक 48 घंटे बाद उनकी रहस्यमय परिस्थितियों में मौत हो जाती है। मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आपको yogi सरकार को कटघरे में रखना चाहिए या नहीं रखना चाहिए? एबीपी न्यूज ऐसा कर रहा है या नहीं कर रहा है? कहाँ गई एबीपी न्यूज के मालिकों और उसके संपादकों की रीढ़? क्योंकि ये वो चैनल्स हैं दोस्तों जो सत्ता से सवाल करने वाले पत्रकारों का साथ नहीं देते हैं। हम्म? आज की तारीख में आपका पत्रकार मर गया है, अब तो जाके आँखें खोलिए, अब तो जाकर सवाल करिए, या भी खामोशी बनी रहेगी? बताइए, अब भी खामोशी बनी रहेगी?
दोस्तों, ये मुद्दा कितना बड़ा हो गया है, इस पर Priyanka Gandhi वाड्रा ने भी ट्वीट किया है। वो क्या कह रही हैं आपकी स्क्रीन पर। शराब माफिया अलीगढ़ से pratapgarh तक पूरे प्रदेश में मौत का तांडव कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश सरकार चुप। पत्रकार सच्चाई उजागर करें, प्रशासन को खतरे के प्रति आगाह करें। सरकार सोई है। क्या जंगल राज को पालने पोषने वाली उत्तर प्रदेश सरकार के पास पत्रकार सुलभ श्रीवास्तव जी के परिजनों के आंसुओं का कोई जवाब है? यह अपने आप में एक बहुत वाजिब मुद्दा है दोस्तों। अलीगढ़ के अंदर नकली शराब पीने से 117 लोगों की मौत हो गई थी, 117 लोगों की मौत। और वो बंदा जो इस इलाके का डीएम है, आज तक उसे पद से नहीं हटाया गया था। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं, क्या आम इंसान के जान की कोई कीमत नहीं है yogi जी की नजरों में? क्या आप अब भी अपनी कुर्सी बचाएंगे और आम इंसान के जान की कोई कीमत नहीं है? अलीगढ़ नकली शराब प्रकरण और कोरोना में जिस तरह से हजारों लाखों लोग मारे जा रहे हैं, यह इस बात का प्रमाण है। yogi जी, आप इस बात से नजरें नहीं फेर सकते। मगर यहां newschakra में दोस्तों हम ये मुद्दे उठाते रहेंगे, क्योंकि इसका नाता आपसे है। abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।